तो आज है फ्राइडे और इस दिन की बड़ी बात यह है कि मेरा जो सपना था वो पूरा नहीं हो पा रहा था। मैं थोड़ा बहुत मेहनत कर रही थी, मैंने आपके साथ ये चीज़ शेयर नहीं की थी, पर आज वो पूरा हो चुका है। जैसे एक छोटी सी बात बताऊँ, जिन्हें मतलब बेबीज़ नहीं हो पाते वो कहीं से गोद ले लेते हैं। सो ये देखिए, मैंने भी वही किया। मैंने बहुत कोशिश की थी कि मैं टमाटर का पौधा उगाऊं और लकीली टमाटर का पौधा आ गया है। ये देखिए, ये है टमाटर का पौधा, ये देखिए, तो ये है टमाटर का पौधा। So I am not sure कि वो टमाटर ही है कि नहीं, पर मैंने टमाटर तो लगाया था, पर इसको देखने के बाद उसके लीव्स और इसके लीव्स मैच कर गए हैं। सो मुझे लग रहा है कि है वो टमाटर ही है ना।
हाँ।
क्योंकि मेरे को वो श्योर नहीं था कि वो टमाटर है कि नहीं। मैंने लगाया तो है टमाटर, पर लग नहीं रहा था, पर अभी श्योर हो गया इसे देखकर। और वो बोलते हैं ना, पकड़ ले रे, एक हाथ में कैमरा है। सो ये देखिए इधर से थोड़ा सा, हाँ तो मैं दिखाऊँ, यहाँ पर टमाटर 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 टमाटर। वाह, ये सपना था, आप अम्मा को दिखाएंगे तो बहुत अच्छा लग रहा है कि finally we have a tomato baby. अरे कपड़े तो चेंज कर लो। और अम्मा देखो, टमाटर ऐसे मत तोड़ना
अरे इधर नहीं खराब है।
है ना।
हाँ ना अम्मा।
हाँ, पता चले अम्मा इधर से तोड़ के चटनी।
नहीं नहीं
अच्छा ये देखिए,
नहीं ओके सब्जी में नहीं तोड़ तोड़ के।
सब्जी चटनी बनेगा भाई। सो ये देखिए, आप
अरे हमारे रहे तो बाहर
हाँ जब बड़ा हो जाए।
कपड़े क्यों नहीं चेंज किए? तो ये देखिए, गेंदे का एक पौधा हम लेकर आए हैं और ये एक इंडो प्लांट है जिसके जो लीव्स है वो रेड है। कैंची लाओ, रुको रुको कैंची, ए मेरा वाइट है, कैंची लाओ काटने के लिए।
किस चीज के लिए?
सो, बहुत ही अच्छा लग रहा है। और एक एक वो ही निकालना था ना, मैं उससे एक्चुअली वही लेने वाली थी।
क्या?
और वो क्या बोलते हैं अपना जासवन गुड़हल, गुड़हल लेने वाली थी, पर मुझे जैसा गुड़हल चाहिए ना, जो ओरिजिनल गुड़हल होता है वो चाहिए था, तो वो नहीं था उसके पास। बाय the way मैं डेंटिस्ट के पास गई थी अपने दांत साफ करवाने। देखिए मेरे दांत एकदम क्लीन लग रहे हैं अभी। सो, आते समय मुझे ये सारी चीज़ें दिखी और फिर मेरे से रहा नहीं गया। और मेनली टमाटर, इससे क्या हुआ? साफ करवाई मैं अभी। वाइट हो गए? नहीं, वाइट नहीं हुआ। उसने बोला कि एक उम्र के बाद वाइट नहीं होते दांत, पीले होते रहते हैं। वो एक एज के बाद हल्के हल्के पीले होते हैं। वाइट करने के लिए दस हज़ार बोला है ब्लीचिंग करके।
हमेशा के लिए।
हाँ हमेशा के लिए, पर उससे बोला सेंसिटिव बढ़ जाएंगे, दांतों की सेंसिटिविटी बढ़ जाएगी। नहाने जा रही हो? ओके चलिए टमाटर के इस पौधे को welcome करिए कमेंट सेक्शन में। ये हमारा न्यू फैमिली मेम्बर है और लगाते हैं फैमिली मेम्बर को सही जगह पर।
Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Ah, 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 ah. Sometimes you need to go and take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. Ah, ah,
तो कपड़े चेंज कर लिए क्योंकि मैंने वाइट पहना था। वैसे ये भी बेबी पिंक है, सो ये भी गंदे होने के चांसेस है, पर एटलीस्ट ये थोड़ा पुराना है। सो, अभी मैंने देखा अपने तुलसी जी लगाया, अभी मैं टमाटो को लगाऊंगी और जो हमारा ऑलरेडी टोमेटो है उसे मैंने सपोर्ट दे दिया है और अब इसे लगाऊंगी। और इसी गमले में दो बादाम के भी पौधे हैं, दिखाती हूँ।
ah. You and me, we're meant to be in the great outdoors, forever free.
You and me, meant to be in the great outdoors, forever free. Ah, ah, like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see from up here.
Okay okay, तो सुबह मैं गई थी जिम। जिम से आने के बाद मैं नहा धोकर तुरंत ही डॉक्टर डेंटिस्ट उनके पास चली गई थी और उसके बाद तुरंत ही मैं, अम्मा ने न्यू मैक्सी पहनी है आज। नीचे करो मैक्सी, ऊपर रह गई है मैक्सी, ऊपर ही रह गई, नीचे करो। हाँ नीचे करो मैक्सी, नीचे करो। हाँ सो, अभी मैं नाश्ता करूँगी, मैंने कुछ भी नहीं खाया है और मुझे बहुत भूख भी लगी है। सो, मैं अभी पहले ब्रेकफास्ट कर लेती हूँ और ब्रेकफास्ट में मेरा फेवरेट है।
ओके, तो नाश्ता करने के बाद मैंने इतना बड़ा लंबा वीडियो फिनिश किया और अनिका भी स्कूल से आ चुकी है। मैंने अभी लंच नहीं किया क्योंकि वीडियो ख़त्म करने में मुझे काफ़ी टाइम लग गया। और अनिका को मैंने अपने दांत दिखाए। <laughs> आज मैं सबको अपने दांत दिखा रही हूँ।
पीला है, पीला है तुम्हारा दांत, कुछ क्लीन नहीं है।
<laughs> देखा, जेलसी बोल रही पीला है। उसको हमने टोमेटो का जो प्लांट हम लाए हैं वो भी दिखाए, तो वो भी बहुत खुश हो गई। उसे बिलीव ही नहीं हो रहा था कि ये सच का टोमेटो है। तो चलिए कुछ खा लेती, भूख लगी है। ये देखिए मेरे बेड की हाल देखिए, क्योंकि सारे जो प्रोडक्ट मैंने रिव्यू किए वो यहीं पर पड़े हैं। ऐसा मेरे साथ हमेशा होता है। चलिए कुछ खाते हैं। ओके, तो ऑफिस का काम not so done but थोड़ा बहुत डन। और आज सुबह जैसे कि ओ my God, धूप देखिए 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 देखिए, मतलब कितना मज़ा आती है मुझे ऐसी वाली धूप में। अभी शाम के छः बज रहे हैं और धूप काफ़ी तेज़ है अभी भी। मतलब आप देख सकते हो छः बज रहे हैं मुंबई में और धूप इतनी तेज़। And by the way say hello to my tomatoes. Hello. नहीं, अभी वो वाली खुशबू इसमें आई नहीं है जो टोमेटोज़ को आती है, वैसी नहीं आई है। एंड मैं प्रे करती हूँ कि जल्दी से मेरे छोटू टोमेटो के पेड़ पर भी इतने बड़े बड़े टोमेटो आ जाए। <laughs> I love tomato plant.
Lunch
Yes, तो चलिए मैं कुछ शाम के नाश्ते में बना रही थी। तो जैसे कि आपको पता है मेरे पास थे इडली, सुबह मैंने इडली बनाया था तो इडली काफ़ी बच गई, तो उसके फोर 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 ऐसे वो बना दिया।
इडली कट करके।
एक इडली के चार टुकड़े करके इस तरह से ट्रायंगल्स बन गए हैं।
चाइना वाले लोग कैसे कहते हैं इसको पता है?
हम्म
पामा तो इडला कटा।
<laughs> तो हिंदी पहले अच्छे से सीख जा, फिर चाइनीज़ सीखना। तो चलिए इसे बनाते हैं, बहुत आसान सा तरीका है, फ्राई करके खाओ चाय के साथ, बढ़िया लगती है।
पापा ये मेरा है। हाँ
Tips and remedy. वो बहुत अच्छा आया है, पहले इतना अच्छा नहीं आता था।
तुम्हारा भी जल्दी आएगा।
This looks very good.
दिखा दिखा इधर दिखा।
YouTube से ट्रॉफी आयल,
नाइस।
इसमें टांगने वाला भी दिया,
ये सीधा देखने का नहीं देखो ना।
चेहरा भी दिखता है।
हम्म दिख रहा है।
ये देख, ये देख
काय
ट्रॉफी यूट्यूब के हमारे सब
पहने का।
पापा ये मेरा है।
जौन वीडियो बनाईला ओकरे खातिर भेजले है।
तो इग्नोर करिए मेरे मैसी बालों को, थोड़े से इधर उधर हो चुके हैं। शाम को केदारनाथ मूवी देखी जो कि ओके थी, बहुत अच्छी नहीं, ओके थी, ठीक थी मतलब। ओके, शाम को आपने राज को एक play button, silver play button unbox करते हुए देखा होगा, जो कि ये है। सो, आप सोच रहे होंगे कि ये किस चैनल के लिए मिला है। ये एक ऐसे चैनल के लिए मिला है जिसके बारे में मैंने आज तक आपको नहीं बताया। जी हाँ, मैंने आपको ब्यूटीफुल हमेशा हिंदी, ब्यूटीफुल हमेशा मराठी, राज पापा दी ढाबा, बेबी थ्री सिक्सटी और मिस अनिका, ये सारे चैनल्स के बारे में बताया, राइट। पर इस चैनल के बारे में मैंने नहीं बताया क्योंकि जब बताओ तो लोग उसे गलत जज करने लगते हैं और उन्हें ऐसे लगता है कि हर चैनल मेरे चैनल की वजह से चलता है क्योंकि मैं उन्हें प्रमोट करती हूँ। और कई बार मुझे ऐसा भी बोला जाता है कि दीदी प्लीज़ हमारे चैनल को प्रमोट कर दो, प्लीज़ हमारे चैनल को प्रमोट कर दो। तो मैंने इस चैनल को एक्चुअली प्रमोट नहीं किया और आज जो भी है ये अपने बदौलत है। मैंने आज तक अपने चैनल पर भी इस चैनल के बारे में बात नहीं की, बहुत पहले की थी, बहुत पहले, पर उसके बाद फिर कभी नहीं किया था। तो मैं आपको ये बता दूं कि मेरा एक चैनल है टिप्स एंड रेमेडी, जिसे मैंने अपने कज़िन को दिया था चलाने के लिए। उसने काफ़ी अच्छे से चलाया और उसके बाद वो एक्चुअली मेरे लिए काम करती थी, सो काफ़ी दिनों तक उन्होंने चलाया। उसके बाद उनकी यहाँ से ट्रांसफ़र हो गई तो वो चली गई, तो फिर उन उनके लिए इम्पॉसिबल था कि वो इस चैनल के लिए काम करे। तो अगर वो कभी वापस आती है तो चलाएंगी, या अगर नहीं आती है तो अगर आपको इस चैनल का फेस बनना है तो मैं आपको ये अपॉर्चुनिटी दे सकती हूँ, पर उसके लिए आपको नवी मुंबई या मुंबई बेस होना पड़ेगा, तो आप इस चैनल का फेस बन सकते हैं। तो ये है टिप्स एंड रेमेडी का चैनल, जिसके ऑलरेडी टू लाख सब्सक्राइबर हो चुके हैं। जी हाँ, इस चैनल के ऑलरेडी टू लाख सब्सक्राइबर हो चुके हैं। ये एक ऐसा चैनल है जहाँ पर ब्यूटी एंड मेकअप रिलेटेड जो वीडियोस है वो हम शेयर करते हैं। सो, ये मेरा सीक्रेट चैनल जिसके बारे में आज फाइनली मैंने आपके साथ शेयर किया। इन केस अगर आप इंटरेस्टेड है इसका फेस बनने के लिए तो आप मुझे fashion at the rate jam infotech dot com पर मेल कर सकते हैं। वहाँ पर कुछ रिक्वायरमेंट्स मैं आपसे मांगूंगी, अगर आप वो दे देते हो, अगर आप वो कर लेते हो, सो डेफिनेटली आप इस चैनल के लिए काम कर सकते हो।
ओके, सो आज जैसे कि आपको पता है फ्राइडे सुबह से काफ़ी मतलब हेक्टिक डे था। सुबह डेंटिस्ट के पास अपॉइंटमेंट, टीथ क्लीनिंग, उसके बाद मैंने गार्डनिंग की, उसके बाद घर आई, लंच वगैरह किया, फिर बहुत सारा शूट ख़त्म किया, उसके बाद थोड़ा रिलैक्स करने के लिए केदारनाथ मूवी देखा एंड then unbox किया। एक चीज़ जिसे मैं थोड़ा सा अपने आप को कंट्रोल करने के लिए थोड़ा सा दूर रह रही हूँ, ऑब्वियसली जो भी वैलेंटाइन डे वाले दिन हुआ है उस चीज़ से मैं बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हूँ। एक्चुअली मैं नहीं बता रही हूँ पर मैं अंदर से बहुत डिस्टर्ब हूँ। मैंने शाम को सिर्फ ट्वेंटी मिनट्स के लिए न्यूज़ चालू किया, बहुत डर डर के, क्योंकि मुझे ये सारी चीज़ें ना बहुत ज़्यादा मतलब डिस्टर्ब कर देती है। सो, मैंने चैनल चालू किया, ओ my God, जब मैंने चैनल चालू किया तो जो भी शहीद थे हमारे देश के, उन्हें लेकर जा रहे थे तिरंगे में लपेट के। Oh my God, that moment was like, नहीं मैं नहीं देख सकती, मैं फेस नहीं कर सकती हूँ। यस, मैं बहुत कमज़ोर हूँ इन सारे मामलों में, सो मेरे लिए बहुत डिफ़िकल्ट था। तो ये सारी चीज़ें ना मुझे काफ़ी डिस्टर्ब कर देती है। अगर ऐसा कुछ होता है ना तो मेरे साथ है प्रॉब्लम। जब भी कोई अटैक होता है मेरे कंट्री पर तो मेरी फैमिली को पता है कि सबसे ज़्यादा डिस्टर्ब मैं हो जाती हूँ, मैं रोना धोना करने लगती हूँ। और मेरी फैमिली मुझे बोलती भी है कि थोड़ा सा सीखो, थोड़ा मजबूत बनो, थोड़ा स्ट्रांग बनो, तुम इतनी भी इन सारे मामलों में कैसी हो, तुम्हें फेस करना पड़ेगा, कोई नहीं चाहता ऐसा हो पर तुम्हें फेस करना पड़ेगा। तो मेरे लिए वो बहुत डिफ़िकल्ट फेज़ हो जाता है जब मैं ऐसा कुछ वो करती हूँ तो देखती हूँ तो। I really hats off those family जिनके ये जवान होते हैं, जो अपने बच्चों को भेजते ही है कि देश की सेवा करने के लिए, और हमेशा एक एक ऐसे डाउट में रहता है कि पता नहीं अगली बार बेटा वापस आएगा भी कि नहीं। सो वो फीलिंग के साथ वो कैसे रहते हैं ना, सच्ची में मैं सैल्यूट करती हूँ उन फैमिलीज़ को, सैल्यूट करती हूँ जिनका जो कलेजा है इतना मतलब स्ट्रॉन्ग है। अगर मेरा बच्चा कल को बोलता है कि उसे डिफेंस ज्वाइन करना है तो डेफिनेटली मैं करने दूँगी, बट अंदर से मुझे पता है कि मेरी क्या हालत होएगी, बट मैं डेफिनेटली करने दूँगी। अगर मेरे बच्चे जाना चाहेंगे तो मैं डेफिनेटली उन्हें भेजूँगी। पर कितना मेंटली प्रिपेयर होते होंगे वो फैमिली वाले जो अपने बच्चों को भेजते हैं ना, सच्ची में ऐसे लोगों को ना सच्ची में भगवान हर खुशियाँ दे, हर खुशियाँ, जो इतना बड़ा बलिदान करते हैं। सच्ची में मुझे नहीं लगता कि मैं उतनी मतलब हूँ, पर जब भी मौका मिलेगा मैं पीछे नहीं रहूँगी, इतना मुझे भी पता है। सो, हाँ, इन सारे चीज़ों में मैं बहुत वीक हूँ, बहुत कमज़ोर हूँ, मुझे नहीं होता है, टॉलरेशन नहीं है, मतलब पता नहीं कैसी हूँ मैं। मैं बहुत ज़्यादा मतलब इन सारी चीज़ों से बचपन से मतलब पैदा ही ऐसे माहौल में हुई तो मैंने देखा है। सो कुछ चीज़ें हैं जो बैठ गई है मेरे अंदर। तो चलिए इस ब्लॉग को यहीं पर ख़त्म करती हूँ। मैं आपको बस इतना प्रार्थना करूँगी कि इनकी फैमिली के लिए बहुत सारी प्रार्थना हर रोज़ करना है हमें। बस जैसे हम हमारी फैमिली के लिए ब्लेसिंग्स भगवान से मांगते हैं ना, वैसे ही हमें इनके फैमिली के लिए भी हमेशा मांगना है। बस ये फिक्स कर लेना है हमारे दिमाग में कि हमें हमारे देश के जवानों के फैमिलीज़ के लिए भी बहुत सारा ब्लेसिंग्स भगवान से मांगना है। हमें भले ही ना मिले चल जाएगा, बट उन्हें सबसे पहले मिलना चाहिए। एंड मैं अपने चैनल पर यही आपसे बोलना चाहूँगी कि नेक्स्ट ईयर से मैं वैलेंटाइन डे कभी नहीं सेलिब्रेट करूँगी, फॉर श्योर, कभी नहीं, कभी नहीं। फॉर मी वैलेंटाइन डे कल लास्ट था और उसके बाद मैं कभी नहीं सेलिब्रेट करूँगी, क्योंकि नहीं होगा। इस दिन पर इतने ज़्यादा जवान शहीद हुए हैं, मतलब जब तक मैं इस दुनिया में हूँ तब तक तो मैं नहीं करूँगी और इस दिन को मैं कभी नहीं भूलूँगी। चलिए मिलती हूँ अगले वीडियो के साथ।